अभी हमने 26 और इक्यानवे का LCM and HCF निकालना है। तो यहाँ पर हम कौन सा मेथड काम में लेंगे अपना? अभाज्य गुणनखंड विधि यानी prime factorization method. इस मेथड में करना क्या है, दी गई संख्याओं के हमें अभाज्य गुणनखंड करने हैं। अभाज्य गुणनखंड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अपनी अभाज्य संख्याओं से इनको भाग करना पड़ेगा। तो ये अभाज्य संख्याएं कौन सी है, ये आपकी दो, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, तेरह, सत्रह, उन्नीस। जैसे छब्बीस में दो का भाग जा रहा है कितना, तेरह बार। सर्वप्रथम दो से चेक करेंगे, ठीक है। तेरह आप आपकी एक अभाज्य संख्या है, तो फिर तेरह में तेरह का भाग गया आपका एक बार। तो छब्बीस के गुणनखंड क्या आ गए, ये आ गए दो गुणा तेरह। दो एक बार है तो इसको दो की घात एक, तेरह एक बार है तो इसको ऐसे घात के रूप में लिख देंगे, ठीक है, क्योंकि अभी हम जो भी समझने वाले हैं वो घात के आधार पर समझेंगे। इसमें देखो दो का भाग नहीं जा रहा है, तीन का नहीं जा रहा है, पाँच का नहीं जा रहा है, लेकिन सात का भाग जा रहा है, कितना, एक बार और तीन बार। फिर तेरह में तेरह का भाग आपका एक बार। तो नाइन्टी वन के हमारे पास फैक्टर क्या आ गया, सात गुणा तेरह। इसको क्या लिख सकते हैं, सात की घात एक और तेरह की घात एक। हमें क्या चाहिए अपना एच एफ। एच एफ में क्या लेना है, ध्यान से समझ लो, एक बार ही समझ लो। न्यूनतम घात लेनी है, पहले दिए समझो किसकी लेनी है, ये अपने कॉमन फैक्टर की। कॉमन फैक्टर को याद देखिए, इसको ऐसे ट्रिक से याद रख सकते हैं। H C F, H C F, H C F यानी एच सी एफ यानी कॉमन फैक्टर लेना है। सी एफ आ रहा है, सी एफ यानी कॉमन फैक्टर। कॉमन फैक्टर क्या होता है, ऐसा फैक्टर जो यहाँ भी है यहाँ भी है। कौन है, तेरह। इसका न्यूनतम घात कितना, एक, तो ये कितना बन गया आपका तेरह। अब हमें LCM लेना है। LCM में क्या करना है, हमें अधिकतम घात लेना है। किसकी लेना है अधिकतम घात, ऐसा फैक्टर जो कॉमन फैक्टर हो या कोई अन्य फैक्टर हो, सभी के यानी सभी फैक्टर लेने हैं और उसमें ध्यान क्या रखना है, उस जो फैक्टर लेना है उसकी अधिकतम घात होनी चाहिए। जैसे तेरह यहाँ भी है यहाँ भी, इसकी अधिकतम घात कितनी है, एक है, तो इसको लिया, ठीक है, ये तेरह गया। उसके बाद दो की अधिकतम घात कितनी है, एक, ये लो दो गया। उसके बाद सात की अधिकतम घात कितनी, एक, इनका गुणा किया कितना गया, वन एटी टू आ गया। ओके, तो इस तरीके से आप समझ सकते हैं। इसमें हमने क्या किया, सभी अधिकतम घात का गुणनखंड, मतलब कोई भी गुणनखंड है, ठीक है, जैसे तेरह यहाँ भी है यहाँ भी है, तो ये आपका एक गुणनखंड है, इसका अधिकतम घात कितना है, एक है, तो हमने इसको लिया, ऐसे समझ सकते हैं आप। ओके, और भी दिक्कत है तो बहुत सारे question हमने हल किए हुए हैं, प्रैक्टिस करेंगे तो ये क्लियर हो जाएगा। ये थोड़ा स्टार्टिंग में दिक्कत होता है, मैं जानता हूँ।